card disabled aa jata hai जब आप अपने phonepe से, Google Pay से या Paytm से अपने atm card से कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपके सामने अगर इस तरीके से प्रॉब्लम आ रहा है तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखते रहिए और आपको पता चल जाएगा कि आखिरकार इस प्रॉब्लम को हमें सॉल्व कैसे करना है और कैसे आपका कार्ड इनेबल होगा। यह प्रॉब्लम आपके पास तब आती है जब आपके बैंक की तरफ से आपका जो atm card होता है वो इंटरनेट यानी कि ऑनलाइन यूज करने के लिए एक्टिवेट नहीं होता है, वो बंद होता है, डिसेबल होता है, तो उसे आपको इनेबल करना होता है। आप चाहो तो अपने घर बैठे आप उसे चालू कर सकते हैं या अपने ब्रांच में जाकर अपने atm card को ऑनलाइन यूज करने के लिए उसे आप एक्टिवेट करा सकते हैं। आपको जाना होगा अपने ब्रांच में और उनसे आपको कहना होगा कि हमारा atm card ऑनलाइन काम नहीं करता है, अपने atm card से हम कहीं पर भी ट्रांजैक्शन करते हैं हमारा ट्रांजैक्शन फेल हो जाता है या हमारे सामने इस तरीके से प्रॉब्लम आ जाता है कार्ड डिसेबल के नाम से। तो ये प्रॉब्लम आप सॉल्व करा सकते हैं अपने ब्रांच में जाकर। अगर आप अपने मोबाइल में ही उस बैंकिंग एप्लीकेशन को इस्तेमाल करते हैं तो अपने ही घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से अपने atm card को आप एक्टिवेट कर सकते हैं। ये प्रॉब्लम हमारे साथ कल आ रही थी, मैं अपने atm card से यानी कि debit card से पेमेंट कर रहा था, अब तब यहाँ पर हमारा पेमेंट नहीं हो रहा था, तो हम यहाँ से आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। बस आपको ध्यान से देखते रहना है। आपको जाना होगा अपने मोबाइल बैंकिंग में, जैसे हम योनो एसबीआई यानी कि हमारा एसबीआई में अकाउंट है तो हम यहाँ पर योनो एसबीआई चलाते हैं अपने फ़ोन में। अगर आपका एसबीआई में अकाउंट है और आप योनो को यूज करना चाहते हैं तो इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है कि योनो एप्लीकेशन को यूज करने के लिए इसमें यूजर आईडी और पासवर्ड कैसे बनाते हैं, वो वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब यहाँ से आपको बताते हैं कि आखिरकार अपने atm card को एक्टिवेट कैसे करेंगे। तो आपका इस तरीके से योनो एसबीआई ओपन हो जाता है। आपका जो भी मोबाइल एप्लीकेशन हो, मोबाइल बैंकिंग, आप उसे ओपन करेंगे। यहाँ पर आपको लॉगिन पर क्लिक करना है और अपना लॉगिन पिन आपको डालकर यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। जैसे आप अपना लॉगिन पिन डालकर आप यहाँ से लॉगिन करेंगे, इस तरीके से आपका मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पर मिलेगा थ्री डॉट, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर मिलेगा सर्विस रिक्वेस्ट, आपको इस पर क्लिक करना है। सर्विस रिक्वेस्ट का ऑप्शन आपको इस पर टच कर देना है। जैसे आप इस पर टच करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज निकल कर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको मिलेगा atm debit card, आपको इस पर टच करना होगा। जैसे आप इस पर टच करेंगे यहाँ पर आपको अपने इंटरनेट बैंकिंग प्रोफाइल का पासवर्ड फिलअप करना होगा और पासवर्ड डालकर आप आगे बढ़ेंगे, यानी कि पासवर्ड डाल देना है, उसके बाद सबमिट करना है। तो हम यहाँ पर अपना पासवर्ड फिलअप कर देते हैं। जैसे अपना पासवर्ड डाल देंगे उसके बाद सबमिट करेंगे। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा इंतजार करिए, आपके सामने debit card को मैनेज करने का पेज आ जाएगा।
जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर मिलेगा मैनेज कार्ड, आप इस पर टच करेंगे। जैसे आप इस पर टच करेंगे, टच करने के बाद यहाँ पर आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। सबसे पहले सेलेक्ट अकाउंट पर क्लिक करेंगे और अपना बैंक अकाउंट चूज करेंगे। उसके बाद कार्ड पर क्लिक करेंगे, अपना atm card चूज करेंगे और जैसे आप इस पर चूज करेंगे यहाँ पर आ जाएगा मैनेज यूजेस, यानी कि आप कहाँ कहाँ पर इसे यूज करना चाहते हैं। आपको इस एरो पर क्लिक करना है। ये सारे ऑप्शन आपको चालू कर देने हैं। जैसा कि आपको इसमें देखने को मिल रहा होगा कि मैंने ये सारे ऑप्शन चालू करके रखे हैं। ये वाला ऑप्शन आप छोड़ सकते हैं और यहाँ पर मिल जाएगा आपको ये वाला ऑप्शन, ये आप जरूर यहाँ से चालू कर दीजिए तो आपका ये सारे ऑप्शन चालू हो जाएंगे। फिर आप अपने atm card को ऑनलाइन यूज कर पाएंगे। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर मिलेगा मैनेज लिमिट, आप इस पर क्लिक करके अपना लिमिट भी चेंज कर सकते हैं अगर करना चाहते हैं। जैसे आप अपने atm card से एक दिन में या आप एक बार में कितने रुपए ऐंचना चाहते हैं, यानी कि निकालना चाहते हैं। जैसे मैक्सिमम लिमिट है चालीस हज़ार रुपये की, अगर आप पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार सेट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। और ये सेट कर लेते हैं तो आपका थोड़ा सिक्योरिटी लग जाएगा, यानी कि अगर आपका atm card खो भी जाता है और अगर आपका atm card किसी को मिलकर अगर वो फ्रॉड करने की कोशिश करेगा तो वो आपके atm card से जितना आप लिमिट सेट करेंगे उतना ही अमाउंट निकाल पाएगा। तो यहाँ से आप मैनेज कर सकते हैं और ये सारे ऑप्शन आप चालू कर दीजिए और नेक्स्ट कर दीजिए। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे ओके कर देना है और आपका ये सेटिंग सेव हो जाएगा। उसके बाद आप चाहे Google Pay जाइए या आप phonepe में जाइए और जाने के बाद यहाँ से आप रिचार्ज करिए और आपका रिचार्ज सक्सेसफुल हो जाएगा। या आप मनी ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आप मनी भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पर रिचार्ज पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि मैंने इस मोबाइल नंबर पर एक रिचार्ज किया हुआ है, इस पर हम टच करेंगे। टच करने के बाद पेमेंट डिटेल्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर मैंने अपने atm card से पैसे दिए हुए हैं, जैसा कि आपको देखने को मिलेगा। तो ये मेरे पास कल प्रॉब्लम आ रहा था और मैंने इसे सॉल्व किया। मैंने सोचा आप लोगों को भी बताया जाए। इसी तरीके से अपनी इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हैं। अगर बाई चांस आपके सामने कुछ इस तरीके से प्रॉब्लम आ जाता है कि आपका card disabled है और आपका card disabled है, उसे एक्टिवेट करना होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।